हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग मैं आप सबका वेलकम करती हूँ अपने चैनल पर जैसे मैं अपने वीडियो पर वोईस ओबर नहीं करती बत इस बार पहली बार वोईस ओबर कर रही हूँ तो कुछ ऐसा ही इंसिदेंटी हो गया कि मुझे वोईस ओबर किये बने रहनी पाई तो चलिए मैं बताती हूँ क्या हुआ ऐसा तो जैसे ही कल मेरी बेटी स्कूल से वापस घर पे आई तो वो आकि तेज चिलाने लगे वामी स्कूल में आर्ट कॉमपेडिशन है मुझे आर्ट चिखा दो मुझे आर्ट चिखा दो तो मैंने बोला चल कोई बात नहीं मैं अपने काम फिनिस कर लेती हो तो मैं तुझे सिखा दूँगी तो उसने बोला ठीक है मामा तो फिर मैंने सोचा इस छोटे सा बच्चे को क्या सिखाऊ इतना चोटे बच्चे को क्या हो बनाने दे सकता है फिर मैंने इजी कुछ डॉरिं के लगर से ब्लू कलर करो और संदर से एक बाउंडरी के बाउंडरी के बाहर नहीं निकलना चाहिए कि में अपने लेक्ट कर रही है और सीधु कैमें जैसी स्वाइब यह भी सुद्धर कर रहे हैंaud compañ तो, हमने बॉन कलर का लिया, और हमने ग्रिन कलर सोटाट किया। तो, मैंने उसे बोला कि सिर्भ बार पेंगा झालना चाहिए। बाउनरी के अंदर करो हुँएंके तो पहलए बाउनरी बना लो। उसके बाद कड़ू। तो वो मेरे जैसे ही फॉलो कर रही है मुझे और बाउंडरी बनाते बनाते हो तो देखो मेरे साथ क्या कांडुगा, मैंने क्या किया उसके कलर के साथ, और उसके बाद ये क्या हो? तो देखा ना आपने मैंने क्या कर दिया और उसके बाद मेरी बेटे के तो गंगा जमना के धार बहने लगे तो उसे मनाने के लिए मैंने कितना तेल मारा यह कुछ नहीं होता मैं कि नहीं खड़ी दूंगी लेकिन वह ऐसा तो वह मानी नहीं एक लास्ट मुझे अपना है कलर्स और ब्रसे सारे उसको दूंगी तब जाके वह कहीं मानी और मैं अब क्या ही बोलू तो चलिए आप लोग मुझे बताई कि मेरा पहला वोईस ओवर आप लोगो कैसा लगा कमेंट्स दीजिएगा ताकि मैं और इंस्पायर हो सकूँ थैंक यू और यह वीडियो लास तक आप लोग जरूर देखिये थैंक यू कर दो चलिए झाल झाल